ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ये प्रायिकता का है। इससे पहले हमने प्रायिकता के बहुत सारे क्वेश्चन कर लिए हैं। प्रायिकता में बेसिकली हमने lecture one, lecture two, lecture three और लेक्चर फोर में बेसिक चीज़ें पढ़ी थी प्रायिकता के बारे में, जो इम्पोर्टेंट है, उनके बिना अपन क्वेश्चन को अच्छी तरीके से नहीं कर सकते। जैसे मैंने ताश की गड्डी के बारे में अच्छे से बताया था, मैंने सिक्कों के बारे में और पासे के बारे में और एक एक नंबर के प्रायिकता से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं उनके बारे में अच्छे से video number one, video number two, video number three और वीडियो नंबर फोर में बताया हुआ है। उसके बाद हमने बहुत सारे एक एक नंबर मतलब क्वेश्चन कर लिए, जैसे एक से लेकर पंद्रह तक हमने क्वेश्चन कर लिए। आज का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह है, तो इसको अच्छे से पढ़ते हैं और इसको आगे करते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। तो देखो, किसी कारण बारह खराब पेन 132 अच्छे पेनों में मिल गए। केवल देखकर यह नहीं बताया जा सकता है कि कोई पेन खराब है या अच्छा है। इस मिश्रण में से एक पेन यादृच्छिक निकाला जाता है। निकाले गए पेन के अच्छा होने की प्रायिकता ज्ञात करनी है अपना को। तो देखो क्वेश्चन बहुत आसान है। देखो पेन है अपने पास, पेन कितने टाइप के हैं? दो टाइप के। एक तो है अपने पास बारह खराब पेन, खराब पेन, और है अपने पास 132 अच्छे पेन, अच्छे पेन, ठीक है। अब एक क्या हुआ, कुछ कोई कारण हो गया या किसी ऐसे कारण, मान लो कोई भी कारण, जैसे घर में कोई बच्चा होगा तो उस बच्चे ने क्या किया, इन बारह खराब पेनों को 132 अच्छे पेनों के अंदर मिक्स कर दिया। अब बच्चे तो कर ही देते हैं, ठीक है ना, ठीक है, उनको क्या पता कि कितनी मेहनत लगती है अलग करने में। यार वैसे ऐसे बात बोल रहा हूँ, कोई मेहनत नहीं लगती, अपन तो बता देते हैं, पर बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो बच्चे तो नादान होते हैं, ठीक है, तो वो तो कर देते हैं। अब देखो ये मिल गए। अब मुझे बताओ टोटल पेन कितने हुए, बारह तो ख़राब पेन और 132, तो देखो 132 और 12, तो टोटल पेन हो गए अपने दो और दो चार, तीन और एक चार और एक, तो एक सौ चौवालीस, तो वन फोर फोर अपने टोटल पेन हो गए, ठीक है। अब देखो किसी कारण बारह खराब पेन 132 अच्छे पेनों मिल गए। केवल देखकर यह नहीं बताया जा सकता है कि कोई पेन खराब है या अच्छा है। इस मिश्रण में से अब 144 टोटल का मिश्रण हो गया, टोटल 144 पेन हो गए अपने पास। इस मिश्रण में से एक पेन याद से निकाला जाता है, निकाले गए पेन के अच्छा होने की प्रायिकता याद करनी है। तो देखो प्रायिकता किसकी याद करनी है, निकाले गए पेन के अच्छा होने की। तो देखो पहले प्रायिकता का सूत्र लिखना है, तो प्रायिकता बराबर अनुकूल परिणाम परिणाम बटे कुल परिणाम, परिणाम, ठीक है। अब देखो प्रायिकता किसकी निकालनी है अपनों को, प्रायिकता निकालनी है अपनों को, पी मतलब प्रायिकता, probability मतलब प्रायिकता, पेन के निकाले गए पेन के निकाले गए पेन के अच्छा होने की, ठीक है। तो देखो सबसे पहले मैंने बराबर का चिन्ह लगाया, फिर मैंने एक बट्टे का साइन खींचा, और मुझे बताओ टोटल पेन कितना है अपने पास, मिश्रण, पेनों का मिश्रण कितना है, टोटल कितने पेन है, मिक्स कर दिए ना, मिक्स करने के बाद टोटल पेन कितना है, तो एक सौ चौवालीस। तो हमेशा एक सौ चौवालीस तो नीचे रखना है अपनों को, एक सौ चौवालीस टोटल पेन को, तो कुल परिणाम, कुल परिणाम को पहले लिखना है ना, तो एक सौ चौवालीस कुल परिणाम है अपने। अब मुझे बताओ निकाले गए पेन के अच्छा होने की, तो अच्छे कितने पेन है, अच्छे बताओ कितने पेन है, एक सौ बत्तीस। तो निकाले गए पेन के अच्छा होने की प्रायिकता हो जाएगी एक सौ बत्तीस बटे एक सौ चौवालीस, एक सौ बत्तीस बटे एक सौ चौवालीस। ये तो अपना राइट आंसर है, ये तो हो गया अपना राइट आंसर, ठीक है। अब देखो इसके बाद, ठीक है, अब इसके बाद इसको काट भी सकते हैं अपन। देखो मैंने इसको भाग दिया दो से, इसको भी दो से भाग दे दिया, इसको भी एक सौ बत्तीस को भी दो से भाग दे दिया, एक सौ चौवालीस को भी दो से। देखो देखो दो छंग बारह, फिर एक बचेगा दो छंग बारह, इसको काटा तो दो सात ही चौदह, दो दूनी चार, फिर काटा दो तिया छः, दो तिया छः, दो तिया छः, दो छंग बारह, फिर काट दिया दो एक कम दो, दो से नहीं कटेगा, अब तीन से कट जाएगा ये। तो देखो क्या क्या आया अपना आंसर, ऊपर तो आ गया अपने तैंतीस और नीचे आया अपना छत्तीस। अब इसको काट दो तीन से, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दो नीचे, तो इसका आंसर आ जाएगा ग्यारह बटे बारह, ये राइट आंसर है, ठीक है। तो एक सौ बत्तीस बस एक सौ बत्तीस बटे एक सौ चौवालीस भी सही आंसर है अपना, और ग्यारह बटे बारह भी सही आंसर है, कोई गलत नहीं है। बस इसको काटना होगा, है ना, अच्छे से काटोगे ना तो हो जाएगा अपना मामला। मैंने कुछ भी नहीं किया, देखो सबसे पहले मैंने कुल परिणाम को नीचे रखा और अच्छा पेन ज्ञात करना था तो अच्छे पेन कितने, एक सौ बत्तीस, तो एक सौ बत्तीस को ऊपर रख दिया, ठीक है। फिर मैंने काट दिया इसको, मैंने इसमें एक सौ बत्तीस में दो का भाग दिया, फिर एक सौ चौवालीस में भी दो का भाग दिया, फिर छाछठ में दो का भाग दिया तैंतीस आए, बहत्तर में दो का भाग दिया छत्तीस आए। अब देखो छत्तीस में तो दो का भाग चला जाएगा पर तैंतीस में दो का भाग नहीं जाएगा, इस वजह से मैंने दो से नहीं काटा। ऐसा भाग देना है जो ऊपर नीचे दोनों में चला जाए। तो देखो तैंतीस और छत्तीस में मैंने तीन का भाग दिया, तीन का दिया तो तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, इसमें भी तीन का दिया तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो ग्यारह बटे बारह आंसर आ गया। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा क्लियरली, ठीक है। मैंने इस तरीके से समझाया है कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी नहीं, यदि नहीं समझ में आया आप तो वीडियो दोबारा देख सकते हैं आप, आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you.